नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने एजुकेशन चैनल Edutuber Dev पर। तो दोस्तों आरपीएससी सेकंड ग्रेड के लिए वेटिंग लिस्ट जो दोस्तों आनी है सेकंड ग्रेड 2018 के लिए, उसके बारे में ट्विटर पर बहुत बड़ा अभियान चला। अब ऐसा ही अभियान या यूँ कहें ट्रेंड दोस्तों चल रहा है स्टेनोग्राफर के लिए। जी हाँ दोस्तों, राजस्थान निजी सहायक संवर्ग महासंघ, बेरोजगार एकीकृत महासंघ और स्टेनोग्राफर संघर्ष समिति, तीनों बहुत बड़े संघ बेरोजगारों के लिए काम करते हैं। उन्होंने बेरोजगारों के लिए जो है स्टेनोग्राफर भर्ती परीक्षा के परिणाम को लेकर शनिवार को सरकार के खिलाफ ट्विटर पर मोर्चा छेड़ दिया, यानी कि एक तरीके से हैशटैग चला के वो करते हैं दोस्तों, ट्रेंड करते हैं पूरा, तो उसको जो है प्रारंभ किया। बेरोजगारों ने ट्विटर पर लिखा कि अब तो चेतो सरकार। इस मामले में बेरोजगारों की ओर से मुख्यमंत्री अशोक गहलोत भी ईमेल, बेरोजगारों की ओर से मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को भी ईमेल भेजे गए हैं। बेरोजगारों का कहना है कि दो महीने बाद भी सरकार की ओर से परिणाम तो दूर आंसर की तक घोषित नहीं की गई है। दोस्तों ये इससे बड़ी ढिलाई क्या होगी। हालांकि इसमें मैं समझता हूं कि कोरोना का कसूर उतना ज़्यादा नहीं है, क्योंकि आरपीएससी का कार्यालय तो बंद था, लेकिन स्टेनोग्राफर कौन करवा रहा है, RSMSSB यानी कि राजस्थान कर्मचारी चयन आयोग करा रहा है, जिसने कई सारे रिजल्ट भी इस दौरान निकाले हैं। हालांकि वो मेडिकल से संबंधित थे, पैरामेडिकल वगैरह के, तो वो थोड़े शायद ज़रूरी थे, तो ये उतना ज़रूरी नहीं, इसलिए थोड़ी सी ढिलाई की गई है। लेकिन अब दो महीने हो गए, आंसर की तो एटलीस्ट निकाल सकते थे, कोई यहाँ ज्वाइनिंग थोड़ी देनी है। इस कारण बेरोजगारों में काफ़ी आक्रोश है। राजस्थान बेरोजगार एकीकृत महासंघ के अध्यक्ष उपेन यादव, राजस्थान निजी सहायक संवर्ग महासंघ के प्रदेश अध्यक्ष रमन पारिक और उदय सिंह बांसरोटा, पुलकित विजय, कोमल अरोड़ा, रुचि तंवर, भरत मिश्रा, इन सभी की टीम ने शनिवार सुबह ये मुहिम शुरू की। बेरोजगारों ने बताया कि वर्ष 2018 में भर्ती के लिए आवेदन मांगे गए थे। स्टेनोग्राफर संघर्ष समिति के प्रमुख सदस्य उदय सिंह ने बताया कि कई बार ज्ञापन देने के बाद भी आंसर की जारी नहीं की गई। दोस्तों आंसर की तक जारी नहीं की गई है, तो सोचो आप, इसके बाद भी और बहुत सारी प्रक्रिया होती है। आंसर की पे जो है दोस्तों अलग अलग उसमें आपत्तियां ली जाती हैं, उसके लिए दस से पंद्रह दिन, एक हफ्ता, दो हफ्ता दिए जाते हैं। फिर उसके बाद जब समय आता है कि चलो अब हम रिजल्ट घोषित कर सकते हैं, फिर कट ऑफ है, फिर उसमें ज्वाइनिंग, और बहुत लंबा समय जाएगा। लेकिन एटलीस्ट ये सबसे छोटी जो प्रक्रिया, सबसे आसान जो प्रक्रिया होती है किसी भी भर्ती बोर्ड के लिए, तो वो है दोस्तों आंसर की जारी करना। तो वो तो ये जारी कर ही सकते थे और उस पर आपत्तियाँ भी ले सकते थे, फिर रिजल्ट की बारी भी आ जाती। तो दोस्तों ये सही कर रहे हैं, बिल्कुल बेरोज़गारों को ऐसा ही करना चाहिए, और ऐसे जब करते हैं तो फिर सरकार की भी थोड़ी आंखें खुलती हैं। बाकी दोस्तों इस पर जब भी आंसर की संबंधी कोई अपडेट आएगा स्टेनोग्राफर से संबंधित, तो मैं आप तक पहुंचा दूंगा वीडियोज़ और कम्युनिटी पोस्ट के माध्यम से। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, नमस्कार।